हे एवरीबॉडी, मैं हूँ प्रिया और आप देख रहे हैं फिनोलॉजी लीगल। आज के इस डिस्कशन में हम तीन चीज़ों के बारे में जानेंगे। पहला, Hindu Succession Act क्या है। दूसरा, 2005 का जो Amendment था उसमें क्या-क्या चेंजेस इस एक्ट में इंट्रोड्यूस किए। और तीसरा, अगस्त 2020 का जो जजमेंट है Vineeta Sharma वर्सेस Rakesh Sharma का, इसमें क्या हेल्ड हुआ। तो सबसे पहले जानते हैं इस एक्ट के बारे में। देखिए, Hindu Succession Act सक्सेशन और इनहेरिटेंस की बात करता है कि प्रॉपर्टी आगे किसको जाएगी, किस किस का प्रॉपर्टी पर कितना राइट रहेगा, ये सारी चीज़ें डिस्कस की गई है इस एक्ट पे। और ये एक्ट एप्लीकेबल है हिंदूज, बुद्धिस्ट, जैन्स और सिख पर। तो ये एक्ट ये कहता है कि दो तरीके की प्रॉपर्टी होती है। पहली होती है एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी या पैतृक प्रॉपर्टी, जो आप अपने दादा परदादा से पाते हैं, और दूसरी होती है सेल्फ अक्वायर्ड प्रॉपर्टी, जो आप अपने बलबूते पे बनाते हैं। तो ये दो तरीके की प्रॉपर्टी होती है। इसके बाद ये जो स्ट्रक्चर है ये किसी भी जॉइंट हिंदू फैमिली का स्ट्रक्चर है। तो मान लीजिए ए वन वो इंसान है जिसके पास एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है और ये है उनकी वाइफ, ये है उनके सन और डॉटर, ये ग्रैंडसन, ग्रेट ग्रैंडसन और ये ग्रेट ग्रेट ग्रैंडसन। अब इस फैमिली के लिए मैं दो टर्म्स यूज़ कर सकती हूँ, एक है मेंबर्स और दूसरा है को-पार्सनर्स। तो इस फैमिली में जो भी लोग होंगे, चाहे डॉटर का हस्बैंड हो या फिर सन की वाइफ हो, ये सारे ही लोग इस फैमिली के मेंबर्स तो होंगे, पर क्या ये सारे लोग को-पार्सनर्स भी होंगे? नहीं। को-पार्सनर्स वो लोग होते हैं जिनका एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी पर राइट होता है, वो अपना राइट क्लेम कर सकते हैं, उन्हें कहते हैं को-पार्सनर्स। तो 2005 के Amendment से पहले Hindu Succession Act ये कहता था कि coparcenary राइट्स या कोपार्सनर सिर्फ वो लोग होंगे जो सेम एंसेस्टर के लीनियल डिसेंडेंट्स होंगे। मतलब इस प्रॉपर्टी के कोपार्सनर कौन-कौन होंगे? ए वन, उनके सन, उनके ग्रैंडसन और ग्रेट ग्रैंडसन, ये डिग्री तक ही कोपार्सनर कहलाएंगे। इन केस इनमें से किसी भी एक की डेथ हो जाती है तो नेक्स्ट इन लाइन भी इस राइट में इंक्लूड हो जाएगा। पर इसका मतलब क्या हुआ कि Hindu Succession Act ये कहता है कि मेल लीनिएज वाले लोग ही सिर्फ इंक्लूड होंगे, क्योंकि सेम ब्लड लाइन, तो सिर्फ मेल लीनिएज वाले लोग ही coparcenary राइट के लिए क्वालिफाई करेंगे। अगर डॉटर है, वाइफ है या विडो है, वो coparcenary राइट के लिए क्वालिफाई नहीं करेंगी। और यही थी Hindu Succession Act की प्रॉब्लम। तो ए जिसके पास वो अक्वायर्ड प्रॉपर्टी थी, आगे उसके कोपार्सनर कौन होगा? उसका सन, फिर ग्रैंडसन और ग्रेट ग्रैंडसन, और फिर ऐसे ये रूल चलता जाएगा। इस रूल को कहते हैं सर्वाइवरशिप रूल, और ये दिया गया है Hindu Succession Act के Section 6 में।
और इस सेक्शन का मेन क्रिटिसिज्म क्या था, इस सर्वाइवरशिप रूल का मेन क्रिटिसिज्म क्या था? सिर्फ मेल्स ही कोपार्सनर्स हो सकते हैं, सिर्फ वो ही प्रॉपर्टी अक्वायर कर सकते हैं। देखिए, अगर कोई भी इंसान अपनी विल बनाता है कि मेरी प्रॉपर्टी का ऐसा डिवीजन होगा, इतना परसेंट मेरे Daughters को जाएगा, इतना मेरे सन्स को जाएगा और बाकी बाकी लोगों को जाएगा, तो उस विल के हिसाब से ही प्रॉपर्टी का डिवीजन होता है। पर कोई भी इंसान विल सिर्फ अपनी सेल्फ अक्वायर्ड प्रॉपर्टी के लिए ही बना सकता है। एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का जो डिवीजन होता है वो विल के हिसाब से नहीं होता, वो डिवीजन होता है इस law के हिसाब से। इसलिए 2005 के Amendment ने सर्वाइवरशिप के इस रूल को कैंसिल आउट करके लेके आए टेस्टामेंट्री सक्सेशन और इंटरस्टेट सक्सेशन। टेस्टामेंट्री सक्सेशन मतलब एक टेस्टामेंट बनाना, एक विल बनाना, और उस विल के हिसाब से आप अपनी प्रॉपर्टी किसी को भी बांट सकते हो। आप चाहे तो अपनी विडो को या अपने हस्बैंड को, सन, डॉटर या रैंडम किसी पर्सन को भी आपको अगर अपनी सेल्फ अक्वायर्ड प्रॉपर्टी एलोकेट करनी है तो इस विल के अंदर, इस टेस्टामेंट्री सक्सेशन के अंदर आप कर सकते हैं। तो विल के अकॉर्डिंग अगर आपको अपनी प्रॉपर्टी डिवाइड करनी है तो उसमें तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। प्रॉब्लम आती है इंटरस्टेट सक्सेशन में, मतलब अगर किसी इंसान की डेथ हो जाती है बिना विल बनाए, या अगर एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का डिवीजन कैसे होना है उसके लिए काम आते हैं ये इंटरस्टेट सक्सेशन के रूल्स। तो 2005 के Amendment ने ये चार क्लासेस इंट्रोड्यूस की थी जिनमें अलग-अलग लोग आते हैं। जैसे क्लास वन में आता है विडो या हस्बैंड, सन, डॉटर और ऐसे लोग। और 2005 का Amendment Act ये कहता है कि अगर किसी भी इंसान की डेथ होती है और अगर एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है तो पहला राइट जाएगा विडो को, सन को और डॉटर को, और इन तीनों को इक्वल राइट मिलेंगे। तो अगर प्रॉपर्टी है ये इन तीनों कैटेगरी में इक्वली डिवाइड होंगे, सबके इक्वल राइट्स होंगे। तो ये था 2005 का Amendment जिसने सर्वाइवरशिप के रूल को एब्रोगेट कर दिया और टेस्टामेंट्री और इंटरस्टेट सक्सेशन के रूल्स को इंट्रोड्यूस किया। तो 2005 के Amendment से क्या हुआ, सन्स की तरह, बेटों की तरह Daughters को भी कोपार्सनर्स कहा गया और ये कहा गया कि Daughters का जो ये coparcenary राइट है ये बर्थ से उनके पास है। दूसरा, सन्स की तरह Daughters की भी प्रॉपर्टी में इक्वल लायबिलिटी होगी और 2005 की Amendment की एनफोर्समेंट डेट दी गई 9 सितंबर 2005। अब ये देखते हैं कि ये Amendment जो एक सोल्यूशन के लिए लाया गया था इससे क्या-क्या प्रॉब्लम्स हुई। तो बस इस बोर्ड पे हमारा पूरा डिस्कशन एंड हो जाएगा, तो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, मैं जितना सिंपली हो सके उतना सिंपली समझाने की कोशिश करूँगी। तो 2005 में जो Amendment आया था इसकी इनैक्टमेंट डेट क्या थी, 9 सितंबर 2005 की। और इस पूरे Amendment को लेके प्रॉब्लम जो कंफ्यूजन हो रही थी वो क्या थी कि क्या इस डेट को फादर का जिंदा होना, फादर का अलाइव होना ज़रूरी है या नहीं। मतलब अगर किसी फादर की डेथ 2002 में हो जाती है और ये law आता है 2005 में, तो क्या फिर भी उसकी डॉटर अपना राइट क्लेम कर सकती है या नहीं? यही क्वेश्चन था, यही प्रॉब्लम उठ रही थी इस Amendment को लेके, और इसका आंसर देने की कोशिश की है इन तीन केसेस में, और फाइनली इसका आंसर मिला है आज के जजमेंट में, Vineeta Sharma वर्सेस Rakesh Sharma के केस में। पर इन दोनों केसेस को भी देख लेते हैं। तो पहले आया प्रकाश वर्सेस फूलवती का केस 2016 का। इसमें बेंच थी जस्टिस अनिल दवे और जस्टिस ए के गोयल की। इस केस में supreme court ने यह कहा कि फादर का इस डेट में लिविंग होना ज़रूरी है, लिविंग coparcener की लिविंग डॉटर को ही राइट जाएगा, तो इस डेट पे फादर का अलाइव होना ज़रूरी है, ये कहा प्रकाश वर्सेस फूलवती के केस में। अब आते हैं दो साल बाद के 2018 के दनम्मा वर्सेस अमर के केस में। इसमें भी supreme court की दो जजेस की बेंच थी, जस्टिस ए के सिकरी और जस्टिस अशोक भूषण। इस केस में supreme court ने कहा कि भले ही फादर की डेथ 2001 में हुई हो, मतलब on this date father living नहीं थे, फिर भी डॉटर को राइट मिलेगा। तो इस केस में क्या कहा था कि लिविंग होना ज़रूरी है, पर इसके ऑपोजिट इस केस में क्या कहा कि भले ही इस डेट से पहले फादर की डेथ हो गई हो, फिर भी डॉटर को राइट मिलेगा। तो ये दोनों जजमेंट्स कंफ्लिक्टिंग हो गए, जिस वजह से कंफ्यूजन हो रहा था कि ये फॉलो करे कि ये फॉलो करे। तो इस कंफ्यूजन को सॉल्व किया है सबसे रीसेंट केस में 2020 के Vineeta Sharma वर्सेस Rakesh Sharma के केस में। अब ऑलरेडी इन दो जजमेंट्स में दो दो जजेस की बेंच थी, इसलिए इसमें तीन जजेस की बेंच बैठाई गई, जिसे हेड कर रहे थे जस्टिस अरुण मिश्रा, जस्टिस अब्दुल नाजीर और जस्टिस एम आर शाह। तो इस Amendment से और इन दोनों केसेस से जो पूरा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा था कि क्या इस डेट पे फादर को अलाइव होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इस पूरे कंफ्यूजन को सॉल्व कर दिया इस केस में। supreme court ने बहुत सिंपली ये बोला कि एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी पे वुमेन का जो राइट है वो बेटों की राइट की जैसे उन्हें बाय बर्थ मिला हुआ है, फादर अलाइव है या नहीं उनसे उनका राइट अफेक्ट नहीं होता है।
तो 1956 के पहले अलग अलग रीजन पर अलग अलग कस्टमरी लॉज लगते थे। 1956 में इन सारे लॉज को कोडिफाई कर लिया गया as Hindu Succession Act of 1956, जिसमें एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को सर्वाइवरशिप रूल के थ्रू डिवॉल्व किया जाता था, जो नेक्स्ट थ्री जनरेशंस के मेल्स को एज coparcener रिकॉग्नाइज करता था। ये एक्ट वुमेन को एज coparcener रिकॉग्नाइज नहीं करता था। इसके बाद आया 2005 का Amendment Act, जिसने Section 6 को अमेंड करते हुए सर्वाइवरशिप रूल को एब्रोगेट किया और इसकी जगह लेके आए टेस्टामेंट्री और इंटरस्टेट सक्सेशन, जिसमें Daughters को भी एज coparceners रिकॉग्नाइज किया गया। इस Amendment की वजह से थोड़ा कंफ्यूजन चल रहा था। तो 2015-16 में आया प्रकाश वर्सेस फूलवती का केस। इस केस में ये कहा गया कि 2005 के एक्ट के चलते अगर Daughters को अपना बेनिफिट क्लेम करना है तो 2005 को उनके father का अलाइव होना जरूरी है। इसके बाद 2018 में आया दनम्मा वर्सेस अमर सिंह का केस। इस केस में ये कहा गया कि अगर father की डेथ हो भी गई हो तो भी Daughters का राइट प्रोटेक्टेड रहेगा। तो 2016 और 2018 का जजमेंट कंफ्लिक्टिंग था, जो और कंफ्यूजन कॉज कर रहा था। और फाइनली आया 2020 का Vineeta Sharma वर्सेस Rakesh Sharma का केस, जिसमें उन्होंने दनम्मा वर्सेस अमर सिंह के जजमेंट को सही कहते हुए ये कहा कि Daughters का प्रॉपर्टी पे जो राइट है वो सन्स की तरह सिंस बर्थ होता है, तो father के अलाइव होने से या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, उनके राइट्स प्रोटेक्टेड रहते हैं।
तो ये था आज का discussion daughters right on property के ऊपर। इस टॉपिक पर और डिटेल जानकारी के लिए आप मेरे ब्लॉग को भी पढ़ सकते हैं। इसके साथ ही ऐसे और अपडेट्स के लिए आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम आईडी पर भी फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आपको पसंद आया हो। That's it for now. See you in the next class. Bye bye.